सो गाइज, अगर आप लोग भी इस वीडियो को बनाना चाहते हैं जैसे कि आप लोग अभी इस वीडियो के स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो इस वीडियो को बनाने के लिए आप लोग को ज़्यादा माथा लगाने का ज़रूरत नहीं है। चलिए मैं सिंपल प्रोसेस में आप लोग को समझा देता हूं इस वीडियो को एडिटिंग करना। तो इस वीडियो को एडिटिंग करने के लिए आप लोगों को इस तरह का फ़ोटो डाउनलोड करके रख लेना है, जैसे कि आप लोग अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं फ़ोटो को। चलिए इसके लिए मैं kinemaster को ओपन कर लेता हूँ। ओपन कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। तो आप लोग को यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट यानी कि प्लस के सिंबल पे क्लिक कर लीजिएगा। तो करने के बाद इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। तो सिंपल से इस तीर के सिंबल पे यानी कि इंपोर्ट जो लिखा हुआ है तो इस पर क्लिक कर लीजिएगा तीर के सिंबल पे। इस तरह का आप लोग को इंटरफेस मिल जाएगा। मिलने के बाद आपको यहाँ से थ्री लाइन पे क्लिक कर लीजिएगा। अब आप अब आप लोग को यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है। तो डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आप लोग जिस फाइल में प्रोजेक्ट को डाउनलोड करके रखे हैं उस फाइल पे क्लिक कर लीजिएगा। तो करिएगा तो आप लोग को यहाँ पे मिल जाएगा हिंदी लिरिकल। तो आप लोग को इस प्रोजेक्ट का नाम है हिंदी लिरिकल, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो डायरेक्ट आपके kinemaster में ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह से। चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं अभी कुछ इस तरह से ओपन हो चुका है। पूरा तरह ओपन करने के बाद अब आप लोग को यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो नीचे आइएगा तो आप लोग को यहाँ पे दिख रहा होगा एक ब्लू कलर का लेयर। तो सिंपल से इस ब्लू कलर के लेयर पे क्लिक कर लीजिएगा। तो करने के बाद यहाँ से आप लोग को रिप्लेस पे क्लिक कर देना है। तो रिप्लेस पे क्लिक करने के बाद इस तरह से गैलरी ओपन हो जाएगा। तो आप सबों को उस फाइल पे क्लिक करना है जिसमें आप लोगों का फ़ोटो है। चलिए मैं अपने फाइल पे क्लिक कर देता हूँ और फोटो पे क्लिक कर देता हूँ। तो फोटो ऐड हो चुका है। तो फोटो को ऐड करने के बाद देख सकते हैं अभी फ़ोटो सही से एडजस्ट नहीं है फ्रेम में। तो चलिए मैं इसे सही से एडजस्ट कर लेता हूँ। तो एडजस्ट करने के लिए यहाँ से स्प्लिट स्क्रीन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ से इसे ऑफ कर लीजिएगा। ऑफ करने के बाद अब आप सबको फ़ोटो सही से सेट कर लेना है अपने फ्रेम के हिसाब से कुछ इस तरह से तीर के मदद से। देख सकते हैं मैंने एडजस्ट कर दिया हूँ और यहाँ से कर लीजिएगा बाइक। तो देख सकते हैं एंड पोजीशन तक एडजस्ट हो चुका है। तो फोटो को सही से एडजस्ट कर देने के बाद आप लोग को एक रेड कलर का दिख रहा होगा लेयर। तो रेड कलर के लेयर पे क्लिक कर लीजिएगा। करने के बाद रिप्लेस पे क्लिक कर लीजिएगा। तो रिप्लेस पे क्लिक करने के बाद अब आप लोग को क्या करना है, जिस फाइल में लिरिकल सॉन्ग को ऐड करके रखे हैं उस फाइल पे क्लिक कर लीजिएगा। करने के बाद लिरिकल सॉन्ग को ढूंढ करके लिरिकल सॉन्ग पे क्लिक कर लीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। तो लिरिकल सॉन्ग ऐड हो जाएगा अपने जगह पे। देख सकते हैं कुछ इस तरह से ऐड हो चुका है। तो ऐड करने के बाद यहाँ से कर लीजिएगा बाइक। तो, तो दोस्तों देख सकते हैं मैं दोनों चीज़ को बारी बारी से ऐड कर दिया हूँ। तो इस तरह से आप लोग भी कर लीजिएगा। तो इस प्रोजेक्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा, तो आप लोग आसानी से डाउनलोड करके बना सकते हैं। तो अगर आप सबों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लीजिए इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो को बनाने और सीखने के लिए। चलिए मैं इस वीडियो को कर लेता हूँ सेव अपनी गैलरी के अंदर। तो सेव करने के लिए इस तीर के सिंबल पे क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ से सेव एज वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा कुछ इस तरह से। यहाँ पे देख सकते हैं रेड कलर चलना स्टार्ट हो चुका है। तो चलिए मैं आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।